साल उन्नीस सौ सड़सठ में अरब देश इजराइल से लड़ रहे थे, लेकिन ईरान जो आज इजराइल का सबसे बड़ा दुश्मन है, वो इजराइल को तेल बेच रहा था और उसके साथ करोड़ों रुपए का बिजनेस कर रहा था। आज इजराइल ईरान को सबसे बड़ा दुश्मन मानता है, लेकिन जब सद्दाम हुसैन ने ईरान पर हमला किया तब यही इजराइल ईरान को करोड़ों रुपए के हथियार देकर सपोर्ट कर रहा था।
इजराइल में मंगलवार को अचानक सायरन की आवाजें गूंजने लगी और आसमान में आतिशबाजियों जैसा नजारा दिखने लगा।
उन्नीस सौ सड़सठ में अरब देशों ने खार्तूम रेजोल्यूशन पास किया और कहा, no peace with Israel, no recognition with Israel और no negotiations with Israel. Iran के लीडर खुमैनी ने इजराइल को छोटा शैतान और अमेरिका को बड़ा शैतान कहा, लेकिन अंदर ही अंदर इजराइल और अमेरिका की मदद भी ले रहे थे।
که از اون वक्ती که صدای ملت در آمده است.
इजराइल की खुफिया एजेंसी मोसाद के डिप्टी डायरेक्टर डेविड कामचे ने कहा कि ईरान के साथ हमारे बहुत गहरे संबंध थे। लोगों को इस बात पर यकीन करना मुश्किल था कि अचानक से इतने साल चले रिश्तों को अचानक से खिड़की के बाहर फेंक दिया गया। नए इजरायली प्रधानमंत्री यित्ज़ाक राबिन ने अरब देशों से दोस्ती करने की कोशिश की ताकि फ़िलिस्तीन की यह खूनी लड़ाई खत्म हो जाए, लेकिन इजराइल के ही एक कट्टरपंथी ने यित्ज़ाक राबिन की हत्या कर दी। जब netanyahu आए तो साल 1978 इजरायली मिलिट्री के बड़े अधिकारी याकोब निमरोडी ईरान की राजधानी तेहरान में मौजूद अपने घर पर इराक के बड़े-बड़े ऑफिसर्स के लिए एक पार्टी रखते हैं और अपने मेहमानों को खुश करने के लिए निमरोडी अपने बेटे ऑफर से पियानो बजाने के लिए कहते हैं। पार्टी में मौजूद ईरानी ऑफिसर्स निमरोडी के बेटे की पियानो बजाने की कला से इतने खुश होते हैं कि ईरान के chief of staff general Fereydoun Jam अपनी सोने की घड़ी उतारकर निमरोडी के बेटे को दे देते हैं। ईरान और इजराइल के याराना का ये कोई इकलौता किस्सा नहीं है, बल्कि साल उन्नीस सौ उन्यासी में रुहुल्लाह खुमैनी के सत्ता में आने तक अतीत में ऐसे सैकड़ों किस्से हैं जो ईरान और इजराइल की गहरी दोस्ती को दर्शाते हैं। लेकिन आज दोनों देशों के बीच जैसे जंगी हालात चल रहे हैं, लगता नहीं है कि ईरान और इजराइल कभी एक ही पाले में हुआ करते थे। आज इधर इजराइल ईरान को तबाह करना चाहता है, उधर ईरान इजराइल को दुनिया के नक्शे से मिटा देना चाहता है। वैसे में सवाल उठता है कि इजराइल जिसकी लड़ाई फिलिस्तीनियों और उनके संगठन हमास से है, उसकी लड़ाई ईरान से कैसे हो सकती है जिससे उसका बॉर्डर तक नहीं मिलता। जिस वक्त अरब देश फ़िलिस्तीन के सपोर्ट में इजराइल से लड़ रहे थे, तब ईरान इजराइल को तेल क्यों बेच रहा था? इजराइल ईरान को हथियार बेचा करता था, फिर दोनों के बीच लड़ाई के कारण क्या रहे? आखिर इजराइल और ईरान में दुश्मनी कैसे हुई? इजराइल और ईरान में आए दिन लड़ाई क्यों होती है? इन तमाम सवालों के उत्तर जानने की कोशिश करेंगे आज की इस वीडियो में। लेकिन इसके लिए सबसे पहले हम इजराइल और ईरान की ज्योग्राफिकल लोकेशन को देख लेते हैं, साथ ही कुछ बेसिक टर्म्स जैसे मिडिल ईस्ट और अरब वर्ल्ड को भी समझ लेते हैं। जब हम अरब वर्ल्ड की बात करते हैं तो मेनली अरब कंट्रीज उन देशों को कहा जाता है जिसकी एथनिसिटी अरब होती है, जिसमें तिरानवे परसेंट मुस्लिम और बाकी सात परसेंट में ईसाई और बाकी ट्राइबल कम्युनिटी आती है। यानी कि जब हम किसी को अरबी बोलते हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो मुसलमान ही होगा। जैसे इंडियन किसी भी धर्म का हो सकता है, वैसे ही अरब वर्ल्ड एक क्षेत्र को रिप्रेजेंट करता है जहां के लोग कल्चरली सेम होते हैं और अलग-अलग धर्म के हो सकते हैं। अरब क्षेत्र में टोटल 22 देश आते हैं, जिसमें वेस्ट एशिया और नॉर्थ अफ्रीकन कंट्रीज शामिल होती हैं, जिसमें Egypt, Iraq, Jordan, Kuwait, Lebanon, फ़िलिस्तीन, सऊदी अरेबिया, सीरिया और यूएई जैसे देश शामिल हैं। अगर मिडिल ईस्ट की बात की जाए तो इसमें अरब वर्ल्ड का काफ़ी पोर्शन आता है, लेकिन मिडिल ईस्ट अरब वर्ल्ड के मुकाबले छोटा रीजन है और इसमें ऐसे भी देश आते हैं जो अरबी नहीं है, जैसे ईरान और इजराइल। ईरान मिडिल ईस्ट में आता है और एक मुस्लिम देश भी है, लेकिन टेक्निकली ये अरब देश नहीं है। ईरान की ज्योग्राफिकल लोकेशन की बात करें तो ये देश वेस्ट एशिया में आता है। ईरान के पश्चिम में इराक, उत्तर पश्चिम में तुर्की, उत्तर में आर्मेनिया, अजरबैजान, कैस्पियन सागर, तुर्कमेनिस्तान और पूर्व में अफगानिस्तान और पाकिस्तान लगता है। वहीं इजराइल जो मिडिल ईस्ट में और ईरान के तरह ही नॉन अरब देश है, उसके नॉर्थ में लेबनान, नॉर्थ ईस्ट में सीरिया, ईस्ट में जॉर्डन और साउथ वेस्ट में इजिप्ट लगता है। इजराइल के आसपास के सभी देश अरब देश हैं। इजराइल और ईरान में लड़ाई क्यों होती है, इसका जवाब बड़ा कॉम्प्लेक्स है। शुरुआती दौर की बात करें तो यहूदियों और ईरानी लोगों के संबंध शुरू में काफी बेहतर थे। दोनों के बीच अच्छे संबंध 600 ईसा पूर्व यानी साइरस द ग्रेट के जमाने से ही चले आ रहे थे, जब ईरानियों का इजराइल क्षेत्र पर राज हुआ करता था। तब ईरानियों ने यहूदियों को काफ़ी स्वतंत्रताएं दी थी। हालांकि जब 7वीं और 8वीं शताब्दी में पूरे मिडिल ईस्ट क्षेत्र में इस्लाम का उदय हुआ और जब अरब वर्ल्ड में ऑटोमन साम्राज्य का रूल आया, इसके बाद यहूदियों को काफ़ी प्रताड़नाएं झेलनी पड़ी। लेकिन तब भी ईरानी सल्तनत ने अपने यहाँ के यहूदियों को काफ़ी प्रेम भाव से रखा। फ़िलिस्तीन और इजराइल के विवादित क्षेत्र में पहले यहूदी कम्युनिटी रहती थी, लेकिन बाद में ईसाइयों और मुस्लिमों के राज के कारण वे अलग-अलग देशों में भाग जाते हैं। लेकिन अलग-अलग देशों में फैले यहूदियों को इन देशों में भी धार्मिक आधार पर प्रताड़ित किया जाता है। इस कारण 19वीं सदी के अंत होते होते यहूदियों ने फ़िलिस्तीन में अपने लिए एक अलग यहूदी देश की मांग करना शुरू कर दिया। तब ईरान का रवैया यहूदियों के लिए न्यूट्रल रहा। बड़ी मात्रा में यहूदी लोग विश्व के अलग-अलग देशों से फ़िलिस्तीन आकर माइग्रेट होने लगते हैं। उन दिनों फ़िलिस्तीन वाले क्षेत्र पर ब्रिटिश राज कर रहे थे, जैसे वे भारत में राज कर रहे थे, इसलिए ब्रिटिश लोगों ने भी यहूदियों के लिए फ़िलिस्तीन के द्वार खोल दिए। लेकिन इससे लोकल फ़िलिस्तीनी लोगों को बड़ी प्रॉब्लम आने लगती है। इससे पड़ोसी अरब मुस्लिम देश भी यहूदियों के इतने बड़े स्तर पर हो रहे माइग्रेशन का विरोध करने लगते हैं। लेकिन इस दौरान भी ईरान में यहूदियों के लिए मामला बिल्कुल न्यूट्रल रहता है। 1940 के दशक में यूरोप, खासकर हिटलर के जर्मनी में बड़ी मात्रा में यहूदियों का नरसंहार हो रहा था। इस कारण यूरोप और जर्मनी के यहूदी फ़िलिस्तीन की तरफ बड़ी संख्या में माइग्रेशन करने लगते हैं। इन्हीं यहूदियों में ब्रिखा जैसी यहूदी ऑर्गेनाइजेशन थी जो यहूदियों को माइग्रेट करके उन्हें फ़िलिस्तीन एरिया में पहुंचाती थी। जहां बाकी अरब देश यहूदियों के माइग्रेशन का विरोध कर रहे थे, उस वक्त ब्रिखा जैसी यहूदी संगठन मध्य एशिया की तरफ से आने वाले यहूदियों को ईरानी रास्ते से फ़िलिस्तीन में लाने का काम कर रहे थे। ये इमिग्रेंट्स ईरान से तुर्की और तुर्की से मेडिटेरियन सी को पार करके प्रेजेंट डे के इजराइल में पहुंचते थे। हालांकि इसके बदले में ब्रिखा ऑर्गेनाइजेशन को ईरानी बॉर्डर पर मौजूद अफसरों को बड़ी मात्रा में घूस देनी पड़ती थी। लेकिन इस तथ्य से यह तो साफ हो जाता है कि उस वक्त भी जब मिडिल ईस्ट के अरब देश यहूदियों का भारी विरोध कर रहे थे, तब ईरान न्यूट्रल बना हुआ था और उसके न्यूट्रल होने के कारण ही यहूदियों की इतनी बड़ी संख्या फ़िलिस्तीन में बस सकी। साल उन्नीस सौ सैंतालीस आते आते ब्रिटेन फ़िलिस्तीन वाला क्षेत्र छोड़ देता है, क्योंकि इस क्षेत्र पर अब दो कम्युनिटी दावा कर रही थी, इसलिए संयुक्त राष्ट्र संघ ने एक रेजोल्यूशन पास किया जिसके तहत तय हुआ कि फ़िलिस्तीन की 42 परसेंट जगह अरबों को दी जाएगी और 56 परसेंट जमीन यहूदियों को दी जाएगी। एक तरह से यूएन का ये रेजोल्यूशन यहूदियों के एक अलग देश पर मोहर लगा देता है, लेकिन यूएन के इस रेजोल्यूशन को ईरान और भारत समेत तेरह देशों ने रिजेक्ट कर दिया। भारत ने क्यों किया? क्योंकि भारत का भी उस समय पर धार्मिक आधार पर विभाजन हुआ था, इसलिए भारत किसी भी देश के विभाजन के पक्ष में नहीं था। वहीं 33 देशों ने यूएन के इस प्लान को मंजूरी दे दी। यूएन रेजोल्यूशन पास होने के बाद इजराइल ने फ़िलिस्तीन के उस एरिया को अपने कब्जे में लेना शुरू कर दिया जो उसे यूनाइटेड नेशन ने अलॉट किया था। इस तरह 14 मई 1948 के दिन इजराइल ने अपनी इंडिपेंडेंस डिक्लेयर कर दी। इजराइल की स्वतंत्रता की घोषणा के बाद ही पड़ोसी देश यानी इजिप्ट, जॉर्डन, सीरिया, इराक और फ़िलिस्तीन ने मिलकर इजराइल पर हमला कर दिया। इस तरह फर्स्ट अरब इजरायली वॉर की शुरुआत हो जाती है। लेकिन आगे की कहानी को जानने से पहले मैं आपसे एक मिनट एक कॉमन प्रॉब्लम यानी दांतों के टेढ़े मेढ़े होने और आगे पीछे होने की समस्या के बारे में बात करना चाहता हूं, जिसकी वजह से बहुत से लोगों का कॉन्फिडेंस डाउन रहता है। दांतों की सफाई भी ठीक से नहीं हो पाती, कैविटीज और दांतों का पीलापन जैसी प्रॉब्लम्स आती हैं। इसी प्रॉब्लम का बेस्ट सॉल्यूशन देता है toothsi teeth aligners. Toothsi teeth aligners दांतों के बीच के गैप्स को बंद करने और टेढ़े मेढ़े दांतों का सीधा करने का एक परफेक्ट इलाज है। पहले लोग ऐसे दांतों को सही करने के लिए मेटल ब्रेसेज लगाते थे जो देखने में काफी बल्कि लुक देते थे, ऊपर से पेनफुल होते थे, ऊपर से सही होने में भी दो से ढाई साल लग जाते थे। लेकिन टूथसी टीथ अलाइनर्स एकदम पेनलेस हैं, रिमूवेबल होते हैं, जब चाहे लगाया जब चाहे निकाला। सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि दांतों को सही करने में मात्र छह से दस महीने का वक्त लगता है। चूंकि टूथसी टीथ अलाइनर्स एकदम इनविजिबल होते हैं, इसलिए किसी को भी पता नहीं लगता कि अलाइनर्स लगाए हुए हैं। अगर आप भी टूथसी से गारंटीड और पेनलेस रिजल्ट चाहते हैं तो समय वेस्ट ना करें, आज ही टूथसी की वेबसाइट या ऐप पर जाकर घर बैठे ही फ्री टीथ स्कैन बुक करें। टूथसी के रिप्रेजेंटेटिव आपके घर पर आकर स्कैन करते हैं, या आप चाहें तो खुद भी उनके पैन इंडिया एक्सपीरियंस सेंटर्स भी विजिट कर सकते हैं। फिर जैसे ही आप स्माइल प्लान अप्रूव करते हैं, कुछ ही दिनों के भीतर टूथसी के द्वारा आपके लिए कस्टमाइज्ड अलाइनर्स डिलीवर कर दिए जाते हैं। टूथसी ने तीन लाख से ज़्यादा लोगों की स्माइल्स डिजाइन की हैं और सौ से ज़्यादा डेंटिस्ट और ऑर्थोडोंटिस्ट की बैकिंग है। टूथसी की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में आपको मिल जाएगी। अब वापस अपनी कहानी पर लौटते हैं। अरब देशों के इजराइल पर हमले के बाद भी ईरान इस फर्स्ट अरब इजराइल वॉर में डायरेक्ट इन्वॉल्व नहीं हुआ। इजराइल को लेकर ईरान का रवैया बहुत क्लियर नहीं रहा, कभी न्यूट्रल तो कभी खिलाफ, ऐसा मामला रहा। एक साल बाद जब 11 अगस्त उन्नीस सौ उनचास के दिन इजराइल को यूएन की मेंबरशिप दे दी जाती है, तब ईरान इसके खिलाफ वोट करता है। इसके पीछे वजह यह थी कि ईरान अपने पड़ोसी अरब देशों से अपने रिश्ते खराब नहीं करना चाहता था। दूसरा, ईरान की मुस्लिम जनता फ़िलिस्तीन से सिंपैथी रखती थी। हालांकि अगले ही महीने सितंबर उन्नीस सौ उनचास में जब तुर्की इजराइल को मान्यता देने वाला पहला मुस्लिम देश बन जाता है, तब साल 1950 में ईरान ने भी इजराइल को मान्यता दे दी। इस तरह ईरान तुर्की के बाद इजराइल को मान्यता देने वाला दूसरा मुस्लिम देश बना। दरअसल ईरान के तत्कालीन शासक रेजा पहलवी को ईरान में अपनी सत्ता बनाए रखने के लिए एक ताकतवर देश का सपोर्ट चाहिए था, इसलिए रेजा पहलवी ने अमेरिका की गुड बुक में रहने के लिए इजराइल को मान्यता दे दी, ताकि अमेरिका से मिलने वाले मिलिट्री और इकोनॉमिक सपोर्ट से वो मिडिल ईस्ट में एक ताकतवर नेता बनकर उभरें। चूंकि यहूदी लोग अमेरिका में लॉ मेकिंग से लेकर बिजनेस तक बड़े-बड़े पदों पर बैठे हुए थे, इसलिए अमेरिका हमेशा से प्रो यहूदी रहा। इसका जिक्र हमने यहूदियों को लेकर बनाई अपनी सीरीज में भी किया है। ईरान का इजराइल से हाथ मिलाने के पीछे दूसरा कारण यह था कि 1950 के दशक में मिडिल ईस्ट में गमाल अब्देल नासिर का उदय हो रहा था। गमाल अब्देल नासिर के विचार एंटी इंपीरियलिज्म यानी एंटी अमेरिका और ब्रिटेन थे, पैन अरबिज्म थे यानी अरब देशों की एकता हो, और एंटी मोनार्की थे यानी वे राजाओं और तानाशाहों की जगह लोकतंत्र के समर्थक थे। गमाल अब्देल नासिर और पैन अरबिज्म विचारधारा वाली बाथ पार्टी के बारे में हमने सद्दाम हुसैन वाली वीडियो में विस्तार से बताया है। आगे साल उन्नीस सौ बावन में गमाल अब्देल नासिर ने इजिप्ट में मोनार्क किंग यानी फारूक का तख्ता पलट करके रिपब्लिक ऑफ इजिप्ट की स्थापना कर दी, यानी लोकतंत्र की स्थापना कर दी। इसके साथ ही जॉर्डन और सूडान में मौजूद ब्रिटिश ऑक्यूपेशन को बेदखल करके दोनों देशों को आज़ाद करवा दिया। इन सब घटनाओं से नासिर की मिडिल ईस्ट में रातों रात लोकप्रियता बढ़ जाती है। नासिर के एंटी इंपीरियलिज्म और अरब नेशनलिज्म से जुड़े विचार इजिप्ट और सूडान से निकलकर बाकी मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज में भी पहुंचने लगे, जिसमें ईरान भी शामिल था। रिजा पहलवी जो मोनार्क भी थे और अमेरिका की मदद से सत्ता पर काबिज थे, उन्हें लगने लगा कि नासिर के एंटी मोनार्की और एंटी इंपीरियलिज्म वाले विचार उनकी कुर्सी के लिए खतरा बनते जा रहे हैं। चूंकि इजराइल पहले ही फर्स्ट वॉर यानी फर्स्ट इजराइल अरब वॉर में इजिप्ट को चारों खाने चित्त कर चुका था, इसलिए ईरान इजराइल की मिलिट्री से इंप्रेस होकर इजराइल की साइड चुन लेता है ताकि नासिर के बढ़ते हुए इन्फ्लुएंस को कम किया जा सके। ईरान के इजराइल की साइड जाने का एक और रीजन था, वो ये था कि 1950 के दशक में जब कोल्ड वॉर की शुरुआत हुई थी तब सोवियत यूनियन मिडिल ईस्ट में अपना इन्फ्लुएंस बढ़ा रहा था, इसलिए गमाल अब्देल नासिर को सोवियत का सपोर्ट मिल रहा था, इसलिए भी ईरान अमेरिका की गोद में जाकर बैठ जाता है। अमेरिका की गोद में बैठे हुए ईरान का इजराइल को सपोर्ट करना मैंडेटरी था ही। चौथा रीजन ये भी था कि ईरान एक शिया बाहुल्य देश था, वहीं मोस्टली अरब कंट्रीज सुन्नी बहुमत वाले देश हैं। सुन्नियों और शिया देशों में समय-समय पर टकरार होती रही थी, इसलिए भी ईरान सुन्नी विरोधी इजराइल के पक्ष में चला जाता है। ऊपर से ईरान को इजराइल के रूप में अपना ऑयल बेचने के लिए एक ग्राहक भी नजर आ रहा था, इसलिए भी ईरान और इजराइल करीब आ जाते हैं। लेकिन सवाल यह है कि इजराइल ने ईरान से नजदीकियां क्यों बढ़ाई? इसका प्रमुख कारण है इजराइल के prime minister David Ben Gurion की उस वक्त की विदेश नीति। David Ben Gurion periphery doctrine यानी परिधीय सिद्धांत पर विदेश नीति चला रहे थे। इसके अंदर इजराइल को अपने इमीडिएट पड़ोसी देश से संबंध ना बनाकर अपने पड़ोसी के पड़ोसी देश से संबंध अच्छे रखने हैं ताकि इजराइल के दुश्मन का दुश्मन उसका दोस्त बन सके। इसलिए इजराइल ने अरब देशों जिनसे उसकी टसल चल रही थी उनके पड़ोसी देशों से दोस्ती करना शुरू कर दिया, जैसे ईरान और तुर्की। ईरान के अलावा इजराइल ने अरब देशों में मौजूद नॉन मुस्लिम समुदायों में भी अपनी पकड़ मजबूत करना शुरू कर दिया। इजराइल ने दक्षिण में मौजूद इथोपिया देश के साथ संबंध बनाए, साथ ही इराक के उत्तर में मौजूद कुर्द लोग और लेबनान में मौजूद मारोनाइट के साथ भी संपर्क साधे। कुल मिलाकर कुछ इस तरीके से रेजा पहलवी के दौर में ईरान और इजराइल के सकारात्मक संबंधों की शुरुआत होती है। सबसे पहले इजराइल और ईरान ने 11 जून उन्नीस सौ तिरपन के दिन दोनों देशों के राष्ट्रीय बैंकों के बीच पैसे के लेन देन को लेकर समझौते पर हस्ताक्षर किए ताकि दोनों देशों के बीच चलने वाला ट्रेड यानी व्यापार स्मूथली ऑपरेट हो सके। इसके बाद इजराइल ने अपने इंडस्ट्रियल आइटम्स, मेडिकल इक्विपमेंट्स और एडवांस टेक्नोलॉजी के बदले ईरान से फूड आइटम्स का इंपोर्ट करना भी शुरू कर दिया। इसी साल एक ईरानी इजरायली कंपनी यानी आयरिस की स्थापना भी की जाती है, जिसमें इजरायली डिप्लोमेट ज्वी डूरियल ने ईरान में आकर इजराइल की अनऑफिशियल एम्बेसी खोली। ईरान में मौजूद इजराइल की इस एम्बेसी पर कोई इजरायली झंडा या नाम मौजूद नहीं था ताकि बाहर के लोगों को इसके बारे में पता ना चले। इसके बाद दोनों देशों ने पनामा और स्विट्जरलैंड में भी एक लीगल एंटिटी भी खोली जिसे ट्रांस एशियाटिक ऑयल का नाम दिया गया। इसका मकसद दोनों देशों के बीच ऑयल के ट्रेड को सीक्रेटली बढ़ावा देना था। सीक्रेटली इसलिए ताकि बाकी अरब देशों में ईरान की साख बची रहे और उनके साथ रिश्ते खराब ना हो। Trans Asiatic oil entity Israel और नेशनल ईरानियन ऑयल कंपनी के बीच सीक्रेट पार्टनरशिप को ऑपरेट करती थी। साल उन्नीस में तीसरा इजराइल अरब युद्ध शुरू हो जाता है, जिसे सिक्स डे वॉर भी कहा जाता है। इस युद्ध में भी अरब देशों का नेतृत्व इजिप्ट यानी मिस्र ने किया। इजिप्ट के शासक गमाल अब्देल नासिर ने स्वेज नहर को दोनों तरफ से ब्लॉक कर दिया ताकि इजराइल व्यापार न कर पाए। इस परिस्थिति से भी निपटने के लिए ईरान और इजराइल ने मिलकर 50-50% की भागीदारी के साथ एलात अस्केलोन पाइपलाइन कंपनी को बनाया, जो इजराइल को ईरान से डायरेक्ट ऑयल सप्लाई करती थी। ये pipeline trans Asiatic oil entity की ही सब्सिडियरी थी, जो अपने पीक पर इजराइल को साल का लगभग 10 मिलियन टन तेल ट्रांसफर करती थी। इजराइल ईरान के तेल पर इतना डिपेंडेंट था कि वो अपनी टोटल तेल खपत का 40% ईरान से लेता था। अब आपको यहाँ एक बात समझनी जरूरी है, वो ये कि रेजा पहलवी के दौर में ईरान और इजराइल के बीच जितने भी प्रोग्राम लॉन्च हुए, वो चाहे सीक्रेटली हुए या ओपन, उनके पीछे दोनों देशों के आपसी हित थे। ये बात मैं आपको इसलिए बता रहा हूं क्योंकि एलात एस्केलोन पाइपलाइन के अगर आप मैप को देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये तो सिर्फ इजराइल के पोर्ट्स को आपस में जोड़ती है, यानी एलाट और एस्केलोन को ही जोड़ती है। फिर इसमें ईरान ने क्यों इन्वेस्ट किया? इसका जवाब यह है कि इजराइल अपने और यूरोप के लिए ईरान से आने वाले तेल की बिना रुके सप्लाई चाहता था, क्योंकि इजिप्ट जब चाहे स्वेज कैनाल को चौक कर सकता था, उसे ब्लॉक कर सकता था। रेड सी से मेडिटेरियन सी के बीच होने वाले ऑयल ट्रांसपोर्ट को ब्लॉक कर देता था। ऐसे में इजराइल ने ईरान को लालच दिया कि अगर वो उसकी जमीन पर एलात अस्केलोन पाइपलाइन कंपनी के निर्माण में 50% का इन्वेस्टमेंट करेगा तो भविष्य में उसको बहुत अधिक लाभ होगा, क्योंकि ईरान का तेल तब सीधे यूरोपीय मार्केट में पहुंचेगा। इसलिए ईरान ने इजराइल के साथ इस पाइपलाइन का निर्माण किया। आगे साल 1973 में एक बार फिर इजराइल अरब युद्ध शुरू होता है, जिसे योम किप्पुर वॉर के नाम से भी जाना जाता है। इस दौरान ओपेक देशों ने, जिसमें ईरान भी आता था, उन्होंने अमेरिका और इजराइल पर तेल का प्रतिबंध लगा दिया, यानी बैन लगा दिया। लेकिन तब भी ईरान ने अंदर खाने ही इसी पाइपलाइन से इजराइल और यूरोप को तेल दिया था। युद्ध के दौरान भी ईरान ने तेल का प्रोडक्शन जारी रखा ताकि ईरान का रेवेन्यू बढ़ता रहे। बाद में ईरान ने इस रेवेन्यू का इस्तेमाल अपनी मिलिट्री को और अधिक स्ट्रॉन्ग करने के लिए किया। 1941 से लेकर उन्नीस तक जब तक रेजा पहलवी ईरान के लीडर रहे, तब तक साल दर साल ईरान और इजराइल का व्यापार बढ़ता रहा। यहाँ यह बताना जरूरी है कि साल उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ तिरपन के बीच ईरान को मोहम्मद मोसद्देक ने रूल किया था, जिनका अमेरिका की खुफिया एजेंसी सीआईए ने तख्ता पलट करवा दिया था और ईरान के शासन में अपने लोग बिठा दिए थे। इसलिए रेजा पहलवी वही करते थे जो अमेरिका चाहता था। अमेरिका हित मतलब इजराइल के हित। इजराइल का ईरान से इंपोर्ट साल उन्नीस सौ सड़सठ में 1.3 मिलियन डॉलर था, जो उन्नीस सौ उनहत्तर में 2.7 मिलियन डॉलर हो जाता है। 1975 में 4.5 मिलियन डॉलर और 1977 में 5.8 मिलियन डॉलर हो जाता है। इसी तरह इजराइल का एक्सपोर्ट भी ईरान में बढ़ा। साल 1970 में 22.3 मिलियन डॉलर, 1975 में बानवे 4 मिलियन डॉलर, 1977 में 103.2 मिलियन डॉलर। कुल मिलाकर जहां बाकी अरब देश फ़िलिस्तीन के मुद्दे पर इजराइल से आए दिन युद्ध कर रहे थे, वहीं ईरान इजराइल के साथ प्रेम प्रसंग रचा रहा था, लेकिन चोरी चोरी चुपके चुपके। इजराइल और ईरान ने केवल इकोनॉमिक रिश्ते नहीं बनाए, बल्कि दोनों देशों ने मिलिट्री टाइज भी की। चूंकि 1950 के दशक में मिडिल ईस्ट कंट्रीज में एंटी इजराइल सेंटीमेंट्स और प्रो फ़िलिस्तीन सेंटीमेंट्स की वेव चल रही थी, जिसका असर ईरान में भी देखने को मिल रहा था, इसलिए रेजा पहलवी जो इजराइल के साथ अच्छे संबंध बनाकर बैठे थे, उनकी सुरक्षा के लिए अमेरिका की जो खुफिया एजेंसी है सीआईए और इजराइल की खुफिया एजेंसी मोसाद ने मिलकर सावक नाम से एक पर्सनल सिक्योरिटी फोर्स बनाई, जिसके लिए एक इजरायली ऑफिसर जैकब नीमरोदी को ईरान भेजा गया, जिनके बारे में हमने शुरू में जिक्र किया था। सावक का काम न केवल रिजा की सुरक्षा करना था, बल्कि ईरान में प्रो फिलिस्तीनी ग्रुप पर पाबंदी लगाना भी था। साथ ही फिलिस्तीनी लोगों को दी जाने वाली जकात पर भी पाबंदी लगाना था। यहाँ इजराइल ईरान को एक टॉप मिलिट्री पावर भी बना रहा था, ताकि ईरान इजराइल के विरोधी देश जैसे इजिप्ट का सामना कर सके, जो सोवियत के पैसे से पावरफुल होता जा रहा था। इसके लिए सितंबर उन्नीस सौ सत्तावन में ईरान के डिप्टी पीएम और सावक के head general Taimur Bakhtiar Paris में इजरायली एम्बेसडर याकोब जुर से मिले, ताकि दोनों देशों के बीच इंटेलिजेंस को शेयर किया जा सके। इस गठबंधन में इजराइल ने तुर्की देश को भी जोड़ लिया और एक त्रिपक्षीय खुफिया संगठन बनाया, जिसका नाम ट्राइडेंट रखा गया। इसके साथ ही ईरान और इजराइल ने मिलकर इराक में मौजूद कुर्द लोगों को मिलिट्री और आर्थिक सहायता भी प्रदान की, ताकि इराक में इमर्ज हो रही बाथ पार्टी जो दोनों देशों के लिए खतरा थी उसको कंट्रोल किया जा सके। यहाँ बाथ पार्टी का थोड़ा सा जिक्र जरूरी है। Baath party anti America Britain party थी, जो पैन अरबिज्म यानी कि अरब देशों की एकता की समर्थक थी। ये पार्टी गमाल अब्देल नासिर के विचारों की भी समर्थक थी। इस पार्टी की अलग-अलग अरब देशों में लोकल यूनिट थी। सद्दाम हुसैन भी इसी बात पार्टी की इराक यूनिट का मेंबर था और गमाल अब्देल नासिर का समर्थक था। इस पार्टी का एक बड़ा उद्देश्य इजराइल को पूरी तरह खत्म करना था, इसलिए इराकी बाथ पार्टी के अंदर जब सद्दाम हुसैन का उभार हो रहा था तो उसे काउंटर करने के लिए इजराइल और ईरान ने मिलकर इराक के ही उत्तर में रहने वाले विद्रोही कुर्द लोगों को सपोर्ट करना शुरू कर दिया। ऐसे भी आरोप लगते हैं कि इराक को काउंटर करने के लिए साल उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर उन्नीस सौ बहत्तर तक मोसाद की ईरानी ब्रांच ने ईरानी साइंटिस्ट के साथ मिलकर एक न्यूक्लियर प्रोग्राम को भी शुरू किया। इसके संकेत हमें खुद इजरायली जर्नलिस्ट नाचिक नवोट देते हैं। इसके अलावा साल 1977 में दोनों देशों ने एक joint Iranian Israeli secret military project पर भी काम किया, जिसे प्रोजेक्ट फ्लावर का नाम दिया जाता है, जिसका मकसद एक एडवांस मिसाइल सिस्टम को डेवलप करना था। कुल मिलाकर इजराइल ने ईरान में agriculture development, modernisation, medical service, exploration of water sources, road improvement and reconstruction में काफी काम किया और ईरानी स्टूडेंट और ऑफिसर्स को ट्रेन भी किया। साथ ही अपने एक्सपर्ट्स इस फील्ड में काम करने के लिए भेजे। आलम यह था कि ईरान में हजारों की संख्या में इजरायली लोग मौजूद थे, जिनमें विशेषकर डिप्लोमेट्स और बिजनेसमैन भी थे।
इनकी संख्या ईरान में इतनी ज़्यादा थी कि ईरान की राजधानी तेहरान में कई इजरायली स्कूल खोले गए। इल अल फ्लाइट्स डेली तेहरान और तेल अवीव के बीच उड़ा करती थी, यानी ईरान और इजराइल के बीच में उड़ा करती थी। इजराइल और ईरान के रिलेशन को जियोपॉलिटिकल टर्म में a relation of love without marriage कहा जाता है। लेकिन दोनों देशों के रिश्तों में एक नया मोड़ आता है सिक्स डे वॉर के समय, जो 5 जून से 10 जून उन्नीस सौ सड़सठ के बीच इजराइल बनाम इजिप्ट, सीरिया, जॉर्डन जैसे अरब देशों के बीच लड़ा गया। इस युद्ध में अरब देशों की बुरी तरह हार होती है। इजराइल ने इजिप्ट से गाजा स्ट्रिप और सिनाई पेनिनसुला छीन लिया, सीरिया से गोलन हाइट्स और जॉर्डन से वेस्ट बैंक और ईस्ट जेरूसलम छीन लिया। इस हार से अरब देशों को भारी झटका लगता है। अब इजराइल के प्रति उनकी नफरत और अधिक बढ़ जाती है। 1 सितंबर उन्नीस सौ सड़सठ के दिन अरब देशों ने खार्तूम रेजोल्यूशन पास किया। इस रेजोल्यूशन में तीन बिग नो की बात की गई, no peace with Israel, no recognition with Israel, no negotiations with Israel. इस रेजोल्यूशन में आठ देशों ने साइन किए, एक इजिप्ट, दूसरा सीरिया, तीसरा जॉर्डन, चौथा लेबनान और पांचवा इराक और छठवां सऊदी अरेबिया, सातवां कुवैत और आठवां सूडान। यहाँ भले ही ईरान अरब देशों में नहीं आता था और ना ही उसने इस रेजोल्यूशन में भाग लिया, लेकिन इस बार being a Muslim nation Iran को भी इजराइल को पब्लिकली क्रिटिसाइज करना पड़ा। हालांकि पब्लिकली क्रिटिसाइज करने के बाद भी दोनों देशों के रिश्ते कायम रहते हैं, लेकिन 1970 आते आते अरब जियोपॉलिटिक्स पूरी तरह से बदल जाती है। 1970 में तीन इंसिडेंट ऐसे होते हैं जिसने ईरान इजराइल रिश्तों को कंप्लीटली चेंज कर दिया। हालांकि ये दोस्ती से दुश्मनी की ये शुरुआत अचानक नहीं हुई, बल्कि धीरे-धीरे ऐसी सिचुएशन बनी जिसका परिणाम हमें आज देखने को मिलता है। पहले इंसिडेंट की बात करें तो इसकी शुरुआत अरब एकता को आगे लेकर चलने वाले गमाल अब्देल नासिर की मौत से हुई। सितंबर 1970 में नासिर की मौत हो जाती है। उनके बाद इजिप्ट में मोहम्मद अनवर अल सादात आते हैं, जिसके प्रति रेजा पहलवी का रवैया नासिर के मुकाबले थोड़ा पॉजिटिव था। वजह यह थी कि मोहम्मद अनवर अल सादात का नासिर के मुकाबले काफी लिबरल और विचारों वाला शासक होना। सादात नासिर के पैन अरबिज्म के आइडिया की बजाय मेजरली इजिप्ट की इकोनॉमिक ग्रोथ और रीजनल स्टेबिलिटी पर बात करते थे। वो इजराइल और वेस्ट से भी हाथ मिलाकर अरब वर्ल्ड में शांति चाहते थे। साथ ही सोशलिज्म एजेंडे से हटकर इजिप्ट के मार्केट को दुनिया के लिए ओपन करके इकोनॉमिक ग्रोथ को अचीव करना चाहते थे। ये बात रेजा पहलवी को पसंद आई और रेजा ने सादात की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाया, जिसकी वजह से जिस कॉमन एनिमी यानी इजिप्ट के खिलाफ इजराइल और ईरान लड़ रहे थे वो अब कॉमन रीजन रहा ही नहीं। हालांकि 6 अक्टूबर 1981 के दिन अनवर सादात को उनके इन्हीं लिबरेट विचारों की वजह से उन्हीं के रूढ़िवादी मिलिट्री ऑफिसर के द्वारा मौत के घाट उतार दिया जाता है। दूसरा इंसिडेंट था 1973 में हुआ, यानी योम किप्पुर वॉर, जिसे अक्टूबर वॉर के नाम से भी जाना जाता है। इस वॉर में इजिप्ट और सीरिया ने 6 अक्टूबर 1973 के दिन इजराइल पर अचानक से अटैक कर दिया। 6 अक्टूबर को इजराइल में योम किप्पुर हॉलीडे था, यानी इजराइल में एक धार्मिक त्यौहार था, जिसकी वजह से इजराइल इस हमले के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं था।
20 दिन चले इस वॉर में इजिप्ट ने स्वेज कैनाल के ईस्टर्न बैंक पर कब्जा कर लिया ताकि जो सिनाई पेनिनसुला को इजराइल ने सिक्स डे वॉर में इजिप्ट से कब्जा किया था वो इजिप्ट वापस ले सके, और हुआ भी ऐसा ही। इस युद्ध से इजराइल के प्रति मिडिल ईस्ट देशों में जो एक मिथ बना हुआ था कि इजराइल को हराया जाना नामुमकिन है, वो टूट जाता है। इससे भी अब ईरान को लगा कि अब उसे पहले के जैसे इजराइल की जरूरत नहीं रह गई है। साल 1975 में ईरान ने इजिप्ट के अलावा सीरिया के साथ भी अल्जीयर्स एकॉर्ड को साइन किया, जिसमें दोनों देशों ने एक दूसरे देश में मौजूद माइनॉरिटीज को एक दूसरे के खिलाफ भड़काना या उसे सपोर्ट करना बंद कर दिया और सालों से चले आ रहे अपने इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट्स को एक हद तक क्लोज कर दिया। कुल मिलाकर ईरान इजराइल जिन मकसद के लिए साथ में थे, वे मकसद अब धीरे-धीरे खत्म हो चुके थे। हालाँकि ईरान अभी भी इंटरनली इजराइल के साथ रिश्ते बनाए हुए था, लेकिन ये खेल भी कुछ ही दिन चलने वाला था, क्योंकि 1970 के दशक में ही ईरान की पॉलिटिक्स में एक ऐसे नेता का उदय होने जा रहा था जो इजराइल और ईरान के रिश्तों को सबसे वर्स्ट सिचुएशन में लाने वाला था। उस आदमी का नाम था रुहुल्लाह खुमैनी। ये वो समय था जब ईरान में रिजा पहलवी के खिलाफ विद्रोह के स्वर तेज हो रहे थे, खास तौर से उलेमा वर्ग में, जो रिजा के पश्चिमीकरण यानी वेस्टर्नाइजेशन और आधुनिकीकरण के कॉन्सेप्ट से बिल्कुल खुश नहीं थे। उन्हें औरतों का हिजाब ना पहनना, गाड़ी चलाना और सिनेमा देखना सीधे तौर पर इस्लाम पर हमला लग रहा था। इसके साथ ही रेजा की पश्चिमी देश यानी विशेषकर अमेरिका के साथ नजदीकियां भी उनको पसंद नहीं आ रही थी। रेजा द्वारा चलाए गए व्हाइट रेवोल्यूशन को भी अब अरसा बीत चुका था। जो प्रॉमिस रेजा ने इस रेवोल्यूशन के माध्यम से अपने लोगों से किए थे, जैसे गरीबी खत्म करना, इनकम डिस्पैरिटी को कम करना, उसमें भी रेजा नाकाम रहे। इस वजह से रेजा के खिलाफ ईरान में एक बड़ा आंदोलन खड़ा हो जाता है, जिसे इस्लामिक रेवोल्यूशन का नाम दिया गया। इसे लीड कर रहे थे रुहुल्लाह खुमैनी। खुमैनी ने न केवल रेजा के अमेरिकी रिश्तों पर टिप्पणियां की, बल्कि उनकी कथित एंटी इस्लामिक पॉलिसीज पर भी निशाना साधा। खुमैनी ने रेजा से जुड़ी हर चीज को निशाना बनाया, जिसमें इजराइल भी शामिल था। ईरान में एक बड़ा वर्ग फिलिस्तीनी समर्थक था और उस वर्ग को खुश करके सत्ता में आने के लिए खुमैनी ने खूब एंटी यहूदी, एंटी इजराइल नैरेटिव चलाया। खुमैनी ने अपने भाषणों में कहा कि इजराइल ईरान की इकोनॉमी को जब्त कर लेगा, वो ईरानी व्यापार और खेती को नष्ट कर देगा। इजराइल नहीं चाहता है कि कोई भी मुस्लिम इंटेलेक्चुअल जो कुरान मानता है वो ईरान में मौजूद रहे। खुमैनी ने इजराइल को छोटा शैतान और अमेरिका को बड़ा शैतान का दर्जा दिया। 1971 में खुमैनी ने हज यात्रियों को संबोधित करते हुए इजराइल को इस्लाम का दुश्मन माना, यानी कि अगर आप मुसलमान हैं तो आपका इजराइल को नापसंद करना तो बनता है। कुल मिलाकर खुमैनी का उदय सीधे तौर पर ईरान और इजराइल के रिश्तों को पूरी तरह खत्म करने के लिए एक कदम था। 3 सितंबर उन्नीस के दिन जब खुमैनी ईरान की सत्ता में आते हैं, ईरान ने इजराइल के साथ साथ सभी आधिकारिक संबंध तोड़ दिए। ईरान ने इजराइल का पासपोर्ट स्वीकार करना बंद कर दिया। तेहरान में मौजूद इजरायली दूतावास को फिलिस्तीनी लिबरल आर्मी को सौंप दिया। खुमैनी ने इजराइल को कमजोर करने के लिए फ़िलिस्तीन में हमास, लेबनान में हिजबुल्लाह और यमन में हूती जैसी प्रॉक्सी ऑर्गेनाइजेशन को फंड करना शुरू कर दिया, जो सीधे सीधे इजराइल से लड़ रही थी। डेविड कामचे, जो ईरान में रेजा के समय एक इजरायली डिप्लोमेट और मोसाद के डिप्टी डायरेक्टर के रूप में काम कर चुके थे, उन्होंने 2004 में एक इंटरव्यू दिया जिसमें डेविड कामचे ने कहा कि ईरान के साथ हमारे बहुत गहरे संबंध थे। लोगों को इस बात पर यकीन करना मुश्किल था कि अचानक से इतने साल चले आ रहे रिश्ते को अचानक से खिड़की के बाहर फेंक दिया गया। इसलिए खुमैनी के आने के बाद पहले साल के दौरान यह देखने के लिए काफी प्रयास किए गए कि क्या इजराइल ईरान के साथ संबंधों को फिर से पुनर्जीवित कर सकता है। इधर खुमैनी इजराइल के साथ अपने रिश्ते फिर से ठीक करने के बिल्कुल भी मूड में नहीं थे, क्योंकि उनकी सत्ता ही एंटी इजराइल एजेंडे के दम पर आई थी। दूसरा, खुमैनी फ़िलिस्तीन का मुद्दा उठाकर मिडिल ईस्ट और बाकी मुस्लिम कंट्रीज का वैलिडेशन लेना चाहते थे, इसलिए मुश्किल ही था कि ईरान और इजराइल फिर से साथ आते। लेकिन जियोपॉलिटिक्स में न दोस्ती ज़्यादा देर तक चलती है और ना ही दुश्मनी। ईरान के केस में भी ऐसा ही हुआ। यहाँ एक ऐसी जियोपॉलिटिकल पेच फंसती है कि ईरान जो खुमैनी के शासन में एकदम एंटी इजराइल बन चुका था, उसको अगले 10 सालों तक के लिए इजराइल की हेल्प लेनी पड़ती है। जिन कॉमन खतरों के लिए ईरान और इजराइल 1950 के दौर में एक साथ आए थे, भले ही वो खतरे अब नहीं बचे थे, लेकिन अभी भी एक मोहरा बाकी था जो आगे के 10 साल तक इस गेम को लीड करने वाला था। उस मोहरे या कहें कि उस वक्त इस खेल के सबसे ताकतवर नेता का नाम था सद्दाम हुसैन। दरअसल इधर 3 दिसंबर उन्नीस सौ उन्यासी के दिन ईरान में खुमैनी का शासन आया। इसी साल ईरान के पड़ोसी देश इराक में 16 जुलाई उन्नीस सौ उन्यासी के दिन सद्दाम ने सत्ता संभाली। सद्दाम शुरू से ही यहूदी विरोधी था और अपनी जवानी की शुरुआत में ही यहूदी विरोधी बाथ पार्टी का मेंबर बन गया था। इसलिए सद्दाम के इराक की सत्ता में आने से इजराइल का नर्वस होना बनता था। सद्दाम के पास वर्ल्ड की चौथे नंबर की सबसे बड़ी आर्मी थी, जो इजराइल की आर्मी की लगभग 4 गुना थी। साथ ही सद्दाम हुसैन न्यूक्लियर वेपन का निर्माण करने में भी लग गया था। इजराइल ने अब तक अरब देशों से 4 युद्ध लड़े थे और उनमें से 3 युद्धों में इराक शामिल था। इसलिए सद्दाम का आना इजराइल के लिए खोमेनी से ज्यादा खतरनाक था। कुछ ऐसी ही सिचुएशन ईरान के साथ भी थी। खुमैनी जो सत्ता में आने के बाद ईरान को इजिप्ट की तरह पावरफुल बनाना चाहते थे, मिडिल ईस्ट का लीडर बनाना चाहते थे, सद्दाम उनको इस गेम में एक कंपटीटर की तरह देखने लगता है। इसके अलावा ईरान और इराक में शट अल अरब नदी को लेकर भी ऐतिहासिक झगड़ा था। सद्दाम इस नदी को इराक में मिलाना चाहता था ताकि इराक की फारस की खाड़ी तक पहुंच हो जाए, अन्यथा इराक जो कि चारों तरफ से भूमि से घिरा हुआ था, उसके लिए जलमार्ग का कोई रास्ता नहीं था जिससे वह विश्व के बाकी देशों से व्यापार कर सके। इसलिए सद्दाम की नज़र शुरू से ही शट अल अरब नदी पर थी। दूसरा, सद्दाम भी खुमैनी से डरता था क्योंकि खुमैनी शिया समुदाय से आने वाले पावरफुल नेता थे, जबकि सद्दाम सुन्नी थे। सद्दाम के लिए मुश्किल बात यह थी कि जिस इराक देश की उसने सत्ता संभाली थी वो इराक एक शिया बाहुल्य देश था। इसलिए सद्दाम को डर था कि खुमैनी कभी भी शिया बाहुल्य देश इराक में उसका खेल खराब कर सकते हैं। खुमैनी का प्लान था कि वो इराकी शियाओं को इन्फ्लुएंस करके सद्दाम के खिलाफ बगावत के बिगुल बजवाकर उसे सत्ता से बेदखल कर देंगे। इसके लिए खुमैनी ने न केवल इराकी शियाओं को आर्थिक मदद दी बल्कि सद्दाम के खिलाफ जमकर बयानबाजी की। लेकिन खुमैनी यहाँ ये भूल रहे थे कि जिस बंदे से वो पंगा ले रहे हैं वो उनसे दस गुना ज़्यादा सनकी है। जब सद्दाम को भनक लगी कि ईरान की तरह ही इस्लामिक रेवोल्यूशन की चिंगारी अब इराक में भी भड़क रही है, तब उसने सोचा कि इससे पहले कि ईरान इराक पर कब्जा कर ले, उससे पहले ही मैं ईरान पर कब्जा कर लेता हूं। कुछ ऐसा सोचकर 22 सितंबर 1980 के दिन सद्दाम हुसैन खुमैनी के ईरान पर हमला कर देता है। इस तरह एक ऐसे युद्ध की शुरुआत होती है जो अगले आठ सालों तक चलने वाला था। इराक का ईरान पर हमला खुमैनी के लिए काफ़ी सरप्राइजिंग रहा। खुमैनी को बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि उसकी बयानबाजी को सद्दाम इतना सीरियसली ले लेगा। अगर मिलिट्री स्ट्रेंथ की बात की जाए तो ईरान इराक के आगे कहीं नहीं टिकता था, इसलिए खुमैनी को चिंता होने लगी कि वो इराक से इस युद्ध को कैसे जीतेगा। अब तो अमेरिका भी उसके साथ नहीं था जो रेजा पहलवी के दौर में हुआ करता था, बल्कि अमेरिका अब उल्टा इराक को अपने वेपन मुहैया करवा रहा था। इसका कारण यह था कि खुमैनी के सत्ता में आने से एक महीने पहले यानी 4 नवंबर उन्नीस सौ उन्यासी के दिन जब ईरान में इस्लामिक रेवोल्यूशन अपने चरम पर था, तब कुछ यंग रेवोल्यूशनरी लड़के तेहरान में मौजूद अमेरिकन एम्बेसी में घुस जाते हैं और वहां मौजूद तिरपन अमेरिकन डिप्लोमेट्स को बंधक बना लेते हैं, जो लगभग चार सौ चौवालीस दिन तक तेहरान में बंधक बनाकर रखे गए। इस बीच अमेरिका द्वारा इनको छुड़वाने की काफ़ी कोशिशें की जाती हैं, लेकिन बात नहीं बनती। यहीं से अमेरिका और ईरान के रिलेशन जो रेजा के समय काफ़ी फ्रेंडली थे, वो खुमैनी के समय आते आते ऑल टाइम लो पर पहुंच जाते हैं। यहाँ अमेरिका न केवल ईरान से अपने सभी संबंध तोड़ लेता है, बल्कि यूएन द्वारा कई इंटरनेशनल बैन भी लगवा देता है। कुल मिलाकर जब सद्दाम ने ईरान पर हमला किया, तब ईरान की अमेरिका और इजराइल दोनों से बिगड़ी हुई थी। कारण थे खुमैनी। इराक ने शुरुआती तीन महीनों में ही ईरान पर अपने मिग 23 B N, T U twenty two और एस यू ट्वेंटी एयरक्राफ्ट की बदौलत ईरान के एयर बेसिस और बाकी टेरिटरी पर ताबड़तोड़ स्ट्राइक करके ईरान के बड़े हिस्से पर कब्जा कर लिया। तब ईरान सीधा इजराइल के पास जाता है। अब बैक हैंड पर इजराइल भी ईरान के साथ इस युद्ध में इराक के खिलाफ शामिल हो जाता है। लेकिन सवाल ये कि इजराइल ने इराक की मदद क्यों की? इसका पहला रीजन ये था कि अगर इस ईरान इराक युद्ध में इराक जीत जाता तो अगला नंबर इजराइल का ही आना था। इसलिए ईरान की मदद करके इजराइल कहीं ना कहीं अपने दुश्मन को पहले से ही परास्त कर रहा था। दूसरा, इजराइल अगर ईरान की मदद नहीं करता तो इससे इराक, सीरिया और जॉर्डन के साथ मिलकर इजराइल के खिलाफ एक ईस्टर्न ब्लॉक बन जाता, जिसको टैकल करना इजराइल के लिए भारी हो जाता। इसलिए ईरान की सहायता करके इजराइल चाहता था कि इराक ईरान के साथ युद्ध में बिजी रहे, व्यस्त रहे। इजरायली डिप्लोमेट डेविड किमचे के अनुसार इजराइल दोनों देशों के बीच इराक को एक बड़ा खतरा मानता था और इजराइल इराक को किसी भी हालत में जीतते हुए नहीं देखना चाहता था। तीसरा रीजन ये था कि इजराइल चाहता था कि दोनों देश आपस में लड़ते रहें ताकि अपने रिसोर्सेज को इस युद्ध में पूरी तरह खर्च कर दें और दोनों में से किसी भी देश में इजराइल से लड़ने की स्ट्रेंथ ना बचे। इसके अलावा इससे अरब देशों में और अधिक विभाजन होना था, जिसका फायदा इजराइल को सीधे सीधे मिलना था। इसलिए इराकी सैनिकों ने जब ईरान पर आक्रमण किया, उसके तीन दिन बाद ही इजराइल के विदेश मंत्री मोशे दयान ने अमेरिका से पास्ट को भूल जाने की और ईरान को अपनी सिक्योरिटी बनाए रखने में मदद करने की रिक्वेस्ट की। दो दिन बाद ही इजराइल के उप रक्षा मंत्री जिपुरी ने भी अनाउंसमेंट किया कि यदि ईरान यहूदी राज्य यानी इजराइल से अपनी दुश्मनी खत्म करता है तो इजराइल उसे मिलिट्री हेल्प प्रदान करेगा। मोसाद के पूर्व अधिकारी जोसेफ अल्फर ने 27 अक्टूबर 2004 को दिए अपने एक इंटरव्यू में यही बात कही कि जब ईरान एक अरब देश से लड़ रहा है तो क्या हम उसके स्वाभाविक सहयोगी नहीं हुए? लेकिन इस सब के बावजूद शुरुआती हमले के दौरान ईरान ने इजराइल की हेल्प पर कोई रिस्पॉन्ड नहीं किया। लेकिन जब इराकी फोर्सेज काफ़ी तेज़ी से उसकी टेरिटरी पर कब्जा कर लेती हैं तो आखिर ईरान इजराइल की मदद लेने के लिए तैयार हो जाता है। इजराइल ने भी बड़ी मात्रा में हथियारों को ईरान में निर्यात करना शुरू कर दिया। इजराइल ने साल 1981 में Israel military industries, Israel aircraft industries और इजराइल डिफेंस फोर्सेज के गोदामों से ईरान को 75 मिलियन अमेरिकी डॉलर के हथियार बेचे। इतना ही नहीं, साल 1981 में ही इजराइल ने बगदाद के पास इराक के ओसिरक परमाणु रिएक्टर को नष्ट करके इराक की मदद की। इवन खुमैनी सरकार के लिए काम करने वाले एक ईरानी हथियार डीलर अहमद हैदरी के अनुसार वॉर के स्टार्टिंग में ईरान द्वारा खरीदे गए वेपन्स का लगभग 80 परसेंट हिस्सा केवल इजराइल से आता था। जब इराक और ईरान दोनों देश आठ साल लंबे चले इस युद्ध में एक इंच भी जमीन हासिल नहीं कर पाए, तब दोनों देशों ने यूएन के बीच में आने के बाद सीज फायर का ऐलान कर दिया और इस तरह आठ साल लंबे चले इस युद्ध का यही अंत हो जाता है। अब ईरान और इराक युद्ध का तो अंत हो चुका था, लेकिन उन्नीस सौ इक्यानवे में जियोपॉलिटिक्स में दो बड़ी घटनाएं ऐसी घटती हैं जिसने ईरान और इजराइल के संबंधों में एक नया मोड़ ला दिया। पहली घटना थी सोवियत यूनियन का पतन होना और दूसरी घटना थी गल्फ वॉर में इराक की हार होना। सोवियत संघ रूस से पहले बहुत से देश थे जो अब टूटकर अलग-अलग हो चुके थे और गल्फ वॉर की शुरुआत तब हुई थी जब सद्दाम हुसैन ने कुवैत और सऊदी अरब पर हमला कर दिया था। इसके पीछे कारण ये था कि इराक पर सऊदी अरब और कुवैत का कर्ज था जो उसने अलग-अलग देशों से युद्ध लड़ने के लिए लिया था। जब ये देश पैसा मांगने लगे तो सद्दाम ने अलग-अलग बहाने बनाकर कुवैत पर हमला करके उसे अपने कब्जे में ले लिया। इस तरह गल्फ वॉर की शुरुआत होती है, जिसमें सऊदी अरब और कुवैत की साइड अमेरिका उतर जाता है और अमेरिका के साथ दर्जनों देशों ने मिलकर सद्दाम को हरा दिया। चूंकि ईरान और इजराइल दोनों के साथ आने के पीछे इराक और सोवियत यूनियन के डर का एक बड़ा हाथ था, लेकिन उन्नीस सौ इक्यानवे में दोनों ही डर खत्म हो जाते हैं। सोवियत यूनियन कोलैप्स कर जाती है और गल्फ वॉर में सद्दाम हुसैन हार जाता है, यानी इराक हार जाता है। इसलिए अब ईरान और इजराइल के साथ रहने की वजह नहीं बची। इस तरह साल उन्नीस सौ इक्यानवे में सद्दाम हुसैन के फॉल के बाद अमेरिका, इजराइल और ईरान के बीच ऐसी खिचड़ी पकी कि ईरान उस हालत में जाने के लिए मजबूर हो गया जिस हालात में आज आप उसे देखते हैं। दरअसल गल्फ वॉर के दौरान ईरान न्यूट्रल रहा और इसके अलावा ईरान ने गल्फ वॉर के दौरान अमेरिका को अपना हवाई क्षेत्र इस्तेमाल करने की परमिशन भी दी थी। इसलिए ईरान को उम्मीद थी कि अमेरिका ईरान के इस मौन समर्थन को पुरस्कृत करेगा, लेकिन हुआ इसका उल्टा। अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यानवे में जब अमेरिका स्पेन के मैड्रिड शहर में पैलेस्टाइन की शांति के लिए मिडिल ईस्ट के देशों को बुलाता है, तब इसमें ईरान को इनविटेशन नहीं दिया जाता। साफ हो चुका था कि अमेरिका ईरान को अपनी नई मिडिल ईस्ट पॉलिसी में शामिल नहीं करेगा। दूसरी तरफ इजराइल से भी ईरान को निराशा मिली। दरअसल उन्नीस सौ बानवे में जब इजराइल में चुनाव हुए तब वहां मौजूद लेबर पार्टी की जीत होती है। लेबर पार्टी की जीत के बाद सबसे पहले ये डिसाइड किया जाना था कि इस बदले हुए मिडिल ईस्ट में इजराइल को कैसे रन करना है, क्योंकि इस समय तक सभी अरब देशों की मिलिट्री पावर पूरी तरह कमजोर हो चुकी थी। यानी जो खतरा इजराइल को अपने अरब पड़ोसियों से 1950 और 1980 के दशक में था, अब वो खतरा कम हो चुका था। तब इजराइल को लगा कि ऐसे हालातों में अगर उसको लॉन्ग टर्म में अपनी सुरक्षा सुनिश्चित करनी है तब उसको अपने पड़ोसी अरब देशों से ही दोस्ती का हाथ बढ़ाना चाहिए, ना कि उसके आसपास के ईरान जैसे गैर अरब देशों के साथ। ये इजराइल की पुरानी विदेश नीति, जिसे पेरीफेरी डॉक्ट्रिन यानी परिधीय सिद्धांत कहा जाता था, उसका उल्टा थी, जिसमें इजराइल पड़ोसी देशों के बजाय पड़ोसी देशों के पड़ोसी देशों से दोस्ती रख रहा था, यानी दुश्मन के पड़ोसी को अपना दोस्त बना लो। लेकिन अब इस नीति का कोई रेलेवेंस नहीं बचा था। खुद अरब देश ही इतने कमजोर हो चुके थे। इसके साथ ही इजराइल को अब मिडिल ईस्ट में नई इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज भी दिखनी शुरू हो गई थी। उसको समझ आया कि वो इन अल्प विकसित अरब देशों से अगर दोस्ती करेगा तो मिडिल ईस्ट का इकोनॉमिक इंजन भी बन सकता है। अरब देशों में जो 25 करोड़ की जनसंख्या का मार्केट है, उनके लिए प्रोडक्ट बना सकता है। मिडिल ईस्ट में एक आर्थिक शक्ति बनकर उभर सकता है। लेकिन अरब देशों के साथ दोस्ती करना इजराइल के लिए इतना आसान नहीं था जितना समझा जा रहा था, क्योंकि इजरायली जनता जो सालों से अरबों को दुश्मन के रूप में देखती आ रही थी, उनको अरब देशों से दोस्ती के लिए कन्विंस करना काफ़ी मुश्किल काम था। इजरायली प्राइम मिनिस्टर यित्ज़ाक राबिन का मानना था कि इजरायली लोग अरब देशों के साथ शांति समझौते को तब तक स्वीकार नहीं करेंगे जब तक उनके सामने अरबों से भी बड़ा और भयानक खतरा ना लाया जाए। इधर रोहिल्ला खोमेनी के आने से ईरान, जो उन्नीस से ही इजराइल के खिलाफ आग उगल रहा था। इसलिए यहाँ जिस बड़े खतरे की तलाश इजरायली पॉलिटिशियंस कर रहे थे, वो खतरा उन्हें ईरान के रूप में मिल जाता है। यानी इजरायली जनता को अरबों के साथ दोस्ती स्वीकार करने के लिए उन्हें ईरान और इस्लामिक कट्टरवाद और आतंकवाद को खतरा दिखाया गया। और ये डर अकेले इजरायली लोगों को नहीं बेचा गया, बल्कि ये डर अरब देशों को भी बेचा गया जो इजराइल के साथ शांति समझौता कर रहे थे। उनको भी बताया गया कि फ़िलिस्तीनी भूमि में इजराइल के कब्जा और उसके न्यूक्लियर वेपन्स उतने खतरनाक नहीं हैं जितना अरबों के लिए ईरान का इस्लामिक कट्टरवाद खतरनाक है। क्योंकि अगर ईरान का इस्लामिक रेवोल्यूशन इन देशों में आया तब उनको, यानी उन सबको अपनी सत्ता गंवानी पड़ सकती है। हालांकि इजराइल का इस्लामिक कट्टरवाद के डर को बेचने के पीछे एक और रीजन था, जिसे Israeli political scientist Ephraim Inbar ने बताया है। एफ्राइम इनवार के अनुसार इजराइल ये सोच रहा था कि कोल्ड वॉर खत्म होने के बाद अमेरिका और इजराइल के रिलेशन ठंडे बस्ते में चले जाएंगे और अगर अमेरिका के साथ रिलेशन फिर से मेंटेन करने हैं तो कुछ नई गोंद की जरूरत पड़ेगी और ये नया गोंद था कट्टरपंथी इस्लाम का बहाना। इसलिए Israeli prime minister Yitzhak Rabin ने अमेरिका को ईरानी खतरे को उतना दिखाया जितना वो रियल में नहीं था और इस गोंद को खुलकर बेचा। अब जैसे ईरान उन्नीस में इजराइल के खिलाफ तीखी धार्मिक टिप्पणियां करता था, वैसे ही अब इजराइल भी ईरान के खिलाफ ठीक ऐसी ही टिप्पणियां करने लग जाता है। ईरान को एक टेररिस्ट स्टेट के रूप में देखना इजराइल की राजनीतिक बयानबाजी का एक महत्वपूर्ण हिस्सा बन गया। इजराइल ईरान को घेरने में इस हद तक चला गया कि पूरे विश्व में कहीं भी अगर कोई भी आतंकवादी घटना होती तो उसके लिए ईरान को जिम्मेदार ठहराया जाता। इजरायली प्रधानमंत्री राबिन ने ईरान और कथित इस्लामी कट्टरता पर भाषण देने का कोई मौका नहीं छोड़ा। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि ये वही राबिन थे जिन्होंने कुछ साल पहले ही कहा था कि ईरान इजराइल का बेस्ट फ्रेंड है और उनका इस दोस्ती वाली पोजीशन को बदलने का कोई इरादा नहीं है। लेकिन अब राबिन ईरान की जगह अरब देशों से ही संबंध बनाने की कोशिश में थे। लेकिन इजराइल का एक बड़ा धड़ा अरब देशों से दोस्ती के पक्ष में नहीं था। इसी कारण 4 नवंबर उन्नीस के दिन राबिन को एक इजरायली कट्टरपंथी यगाल आमिर द्वारा एसेसिनेट कर दिया जाता है। यित्ज़ाक राबिन के बाद इजराइल के नए प्रधानमंत्री यानी सिमोन पेरेस भी राबिन की तरह ही ईरान के खिलाफ अपनी तीखी बयानबाजी और बढ़ा देते हैं, एवं ईरान पर हमले करने की भी धमकी देते हैं। इधर ईरान ने भी फिर से इजराइल के खिलाफ उन प्रॉक्सी ग्रुप को फंडिंग देनी शुरू कर दी जिनको वो 1980 के दशक में दिया करता था। अब ईरान इजराइल और अमेरिका की उस नीति पर प्रहार करने लगा जो इजराइल की सबसे कमजोर कड़ी थी, यानी यानी इजराइल के अरब देशों के साथ शांति समझौते की। अब ईरान लेबनान में मौजूद हिजबुल्लाह ग्रुप और फ़िलिस्तीन में मौजूद हमास को फंड्स देना शुरू कर देता है ताकि ये ग्रुप लगातार इजराइल पर हमला करते रहें और कभी भी अरब इजराइल शांति समझौते सफल ना हो सके। साल उन्नीस सौ छियानवे में netanyahu ने सिमोन पेरेस को हराकर इजराइल की गद्दी संभाल ली। यित्ज़ाक राबिन और सिमोन पेरेस के मुकाबले netanyahu अरब विरोधी थे, इसलिए netanyahu ने इजराइल अरब शांति समझौते यानी ओस्लो एकॉर्ड के खिलाफ बातें करना शुरू कर दिया। netanyahu का मानना था कि इजराइल का अरब देशों के साथ दोस्ती करना मुश्किल है, यानी netanyahu इजराइल को 1990 से पहले की पोजीशन पर लेकर जाना चाहते थे, जहां इजराइल के ईरान के साथ अच्छे संबंध थे। netanyahu का ऐसे सोचने के पीछे वजह यह थी कि उन्हें डर था कि कहीं अमेरिका एक बार फिर से खुद ईरान के साथ एक पाले में ना आ जाए। अगर ऐसा हुआ तो निसंदेह ही इजराइल मिडिल ईस्ट में अकेला पड़ जाएगा, वो अरब देश और ईरान दोनों को अपना दुश्मन बना बैठेगा। लेकिन netanyahu का ये प्लान काम नहीं आता, क्योंकि साल उन्नीस सौ छियानवे तक netanyahu से पहले के दोनों पीएम ईरान के खिलाफ काफ़ी अधिक बयानबाजी कर चुके थे। ऐसे में वापस से ईरान की तरफ टिल्ट होना इजराइल के लिए थोड़ा मुश्किल था, इसलिए ईरान इजराइल दोस्ती का ये आखिरी प्रयास भी टूट जाता है। दूसरी तरफ ईरान भी साल उन्नीस सौ सतानवे में साहब थ्री नाम की बैलिस्टिक मिसाइल बनाकर अपने तेवर साफ तौर पर जाहिर कर देता है। इसके अलावा इजराइल के खुफिया सूत्रों को पता चलता है कि ईरान तेजी से परमाणु हथियारों को विकसित करने की पुरजोर तैयारी कर रहा है। यानी कि 1990 के दशक की शुरुआत में जहां इजरायली कट्टरपंथियों ने ईरान के एक्सट्रीम वर्जन की बात की थी, आतंकवाद की बात की थी, वो बातें अब सच होने लग रही थीं। लेकिन साल उन्नीस सौ सतानवे में मोहम्मद खातमी ईरान के नए प्रेसिडेंट बन जाते हैं। खातमी ईरान की अमेरिका से दोस्ती रखने के पक्ष में थे। इस तरह मोहम्मद खातमी ईरान के रेडिकल धड़ों को अमेरिका से दोस्ती बनाए रखने के लिए कन्विंस कर लेते हैं। इस बीच 11 सितंबर 2001 के दिन लादेन ने अमेरिका के वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर आतंकी हमला कर दिया। अब अमेरिका का सिर्फ एक ही लक्ष्य था, वह था लादेन से बदला लेना। उन दिनों लादेन अफगानिस्तान की तालिबान सरकार की शरण में छुपा हुआ था। अमेरिका ने अफगानिस्तान में अलकायदा और तालिबान के खिलाफ मिलिट्री ऑपरेशन शुरू कर दिए, जिसमें अमेरिका को ईरान से भी कुछ मदद मिली। माना यह भी जाता है कि तालिबान की सरकार को हटाकर वहां पर दूसरी सरकार को स्थापित करने में भी ईरान ने अमेरिका की काफ़ी हेल्प की थी। ईरान ने अफगानिस्तान में ऑपरेशंस करने के लिए अपने सैन्य अड्डों को अमेरिका के लिए भी खुला छोड़ दिया था। इसके साथ ही अलकायदा के लीडर्स को मारने और खुफिया जानकारी देने के लिए भी ईरान ने अमेरिका की मदद की थी। खातमी ने इजराइल फ़िलिस्तीन संघर्ष को सुलझाने के लिए टू स्टेट समाधान का समर्थन किया, जो पहले सिर्फ एक स्टेट यानी फेडरल स्टेट की बात करते थे। मतलब अब ईरान भी मानने लगा कि इजराइल और फ़िलिस्तीन दो अलग-अलग देश मान लिए जाएं और शांति से रहें। प्रेसिडेंट खातमी को उम्मीद थी कि उनके इस जेस्चर से अमेरिका खुश हो जाएगा और दोनों देशों के बीच फिर से सकारात्मक संबंधों का रास्ता खुलेगा। लेकिन 29 जनवरी 2002 के दिन अमेरिकी राष्ट्रपति जॉर्ज डब्ल्यू बुश इराक और नॉर्थ कोरिया के साथ ईरान को भी एक्सिस ऑफ एविल यानी बुराई की धुरी का हिस्सा बता देते हैं। इससे ईरानी नेतृत्व में उन कट्टरपंथी धड़ों के हाथ मजबूत हो जाते हैं जो पहले ही ईरान को अमेरिका से दूर रहने की बोल रहे थे, जो बोल रहे थे कि अमेरिका सिर्फ और सिर्फ ईरान को कमजोर करने और यहाँ की सत्ता बदलने में ही इंटरेस्टेड रहता है। इसके अलावा अमेरिका को ईरान से कोई मतलब नहीं है। ईरान के कट्टरपंथी धड़े तर्क देने लगते हैं कि ईरान को बजाय अमेरिका और इजराइल के पाले में जाने के खुद को मिडिल ईस्ट में अपनी एक इंडिपेंडेंट आवाज़ बनाना चाहिए। इस समय तक इजिप्ट, लेबनान, जॉर्डन और सीरिया, पैलेस्टाइन जैसे देशों की मुस्लिम जनता अमेरिका विरोधी हो चुकी थी। इसलिए कट्टरपंथियों ने तर्क दिया कि ईरान को बजाय अमेरिका के साथ अच्छे संबंध बनाने के उनको अरब और मुस्लिम देशों में मौजूद असंतुष्ट मुसलमानों में अपना इन्वेस्ट करना चाहिए ताकि लॉन्ग टर्म में ईरान द्वारा किया ये निवेश उनके काम आ सके। यहाँ ईरान में मौजूद कट्टरपंथी धड़ों की जीत होती है। जून 2005 में ईरान में मौजूद अहमदी नेजाद प्रेसिडेंट का चुनाव जीत जाते हैं। महमूद अहमदी नेजाद ने ही अपने कार्यकाल के शुरुआती महीनों में ही ईरान के अंदर वो डेवलपमेंट किए जो हमें आज के ईरान में देखने को मिलते हैं। अहमदी नेजाद ने ही सबसे पहले ईरान के परमाणु प्रोजेक्ट पर तेजी से काम करना शुरू कर दिया। इजराइल और अमेरिका के खिलाफ भड़काऊ बयानबाजी तेज कर दी। अहमदी नेजाद ने इजराइल को दुनिया के नक्शे से मिटाने तक की धमकी दे डाली। कुल मिलाकर ईरान को वैचारिक तौर पर ऐसा बना दिया जैसा ईरान कभी अयातुल्लाह खुमैनी के समय पर हुआ करता था। इसके काउंटर में इजराइल भी ईरान के मिडल ईस्ट में इन्फ्लुएंस को कम करने और उसके न्यूक्लियर प्रोग्राम को रोकने के लिए अपने मिलिट्री और इंटेलिजेंस ऑपरेशंस शुरू कर देता है। साल 2006 में फर्स्ट इजराइल हिजबुल्लाह वॉर शुरू होता है। हिजबुल्लाह एक लेबनानी शिया इस्लामी पॉलिटिकल और एक मिलिट्री संगठन है। हिजबुल्लाह का जन्म भले ही लेबनान में हुआ, लेकिन इसके पीछे ईरान का पूरा सपोर्ट रहा। हिजबुल्लाह और इजराइल कॉन्फ्लिक्ट पर हम एक अलग से वीडियो बनाएंगे जो जल्द हमारे चैनल पर होगी, लेकिन अभी इसके बारे में शॉर्ट में समझ लेते हैं। हिजबुल्लाह संगठन साल 1982 में साउदर्न लेबनान में ईरान की मदद से बना था, जिसका मकसद दक्षिण लेबनान में मौजूद इजरायली ऑक्यूपेशन को वापस इजराइल में खदेड़ना था। हालांकि ये अकेला प्रॉक्सी वॉर नहीं था जो ईरान इजराइल में लड़ा गया। इसके अलावा 2011 में सीरिया में शुरू हुए सिविल वॉर को भी दोनों देशों ने अपने अपने हितों के लिए खूब भुनाया। यहाँ ईरान सीरिया की गवर्नमेंट यानी असद रेजिम के साथ सपोर्ट कर रहा था, उसको लड़ने के लिए अपने हिजबुल्लाह की मिलिट्री असिस्टेंस भी दे रहा था, जिसके साथ सीरियन फोर्सेज भी मौजूद थी। वहीं इजराइल सुन्नी मिलिटेंट्स ग्रुप जैसे नुसरा फ्रंट, अल कायदा ऑफशूट जैसे मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन को सपोर्ट कर रहा था। ईरान ने गाजा स्ट्रिप में मौजूद फिलिस्तीनियों के लड़ाकू संगठन हमास को भी साल 2008 और 9 2012, 2014 और 21 और अभी 2023 और 24 के कई वॉर्स में खुलकर सपोर्ट किया है। इसलिए अगर आज की बात करें तो इजराइल के लिए ईरान सबसे बड़ा खतरा है और आज ईरान भी अपने आप में एक पावरफुल देश है। इसलिए इजराइल पर ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम को रोकने के लिए और उसके वैज्ञानिकों को मारने के भी आरोप लगते हैं। साल 2012 में मुस्तफ़ा अहमदी रोशन, जो कि एक ईरानी न्यूक्लियर साइंटिस्ट थे, उन्हें एक बाइक सवार ने उनकी कार में बम रखकर मौत के घाट उतार दिया। अहमदी रोशन की हत्या के लिए ईरान ने अमेरिका और इजराइल पर आरोप लगाया और आरोप लगाए कि ये ईरान के परमाणु कार्यक्रम को बाधित करने की कोशिशें हैं। साल 2020 में भी ईरानी न्यूक्लियर साइंटिस्ट मोहसिन फखरीजादेह को भी एक ऑटोमेटिक सैटेलाइट गन से मार गिराया गया था। मोहसिन फखरीजादेह की हत्या के लिए भी ईरान ने इजराइल और अमेरिका को जिम्मेदार माना। साल 2021 में भी इजराइल ने ईरान के न्यूक्लियर फैसिलिटी को तबाह करने के लिए स्टकनेट नाम के कंप्यूटर वर्म का इस्तेमाल किया। कुल मिलाकर 21वीं सदी की शुरुआत से ही ईरान और इजराइल इनडायरेक्ट रूप से प्रॉक्सी वॉर और हमलों के जरिए एक दूसरे पर अटैक कर रहे थे। लेकिन इस तनातनी के बाद 7 अक्टूबर 2023 का दिन आता है, जिस घटना की वजह से वो वॉर जो अब तक ईरान इजराइल दूसरों के कंधों पर बंदूक लगाकर लड़ रहे थे, अब ये वॉर आमने सामने की लड़ाई बन जाता है। दरअसल 7 अक्टूबर 2023 के दिन हमास गाजा से 5000 से ज़्यादा रॉकेट इजराइल पर दागता है। हालांकि यहाँ उम्मीद लगाई जा रही थी कि इजराइल का आयरन डोम इन रॉकेट्स को हवा में ही तबाह कर देगा, लेकिन इस बार रॉकेट्स की संख्या इतनी ज़्यादा थी कि ये इजराइल के आयरन डोम को चकमा देकर इजराइल के शहरों पर आ गिरते हैं। हर तरफ तबाही का मंजर नजर आ रहा था। इस हद तक तबाही की कहा जाने लगा कि हिटलर के समय के होलोकास्ट के बाद ये यहूदियों के खिलाफ सबसे बड़ी हिंसा है, जिसमें करीब 1200 लोग मारे गए। हमास पर 250 इजरायलियों को बंधक बनाने के आरोप भी लगे। इसके अगले ही दिन 8 अक्टूबर को इजरायल ने भी हमास के खिलाफ ताबड़तोड़ हमले शुरू कर दिए, जिसे ऑपरेशन आयरन स्वॉर्ड्स नाम से भी जाना जाता है। इजराइल हमास द्वारा किए गए इतनी बड़ी इंटेंसिटी के हमले को देखकर चौंक जाता है और इस पूरे हमले का मास्टरमाइंड ईरान को बताता है। यहीं से इजराइल जो हमास के साथ इनडायरेक्ट वॉर में इन्वॉल्व था, वो अब सीधे ईरान के मिलिट्री लीडर्स को भी एसेसिनेट करने से पीछे नहीं हटता। इजराइल इन सभी ईरानी लीडर्स को अपनी चेकलिस्ट में डाल देता है जो पॉसिबली हमास के साथ किए गए 7 अक्टूबर वाले हमले में इन्वॉल्व थे। इसकी शुरुआत 1 अप्रैल 2024 को होती है, जब इजराइल सीरिया में मौजूद ईरान एम्बेसी में इस्लामिक रेवोल्यूशनरी गार्ड कॉर्प्स के senior officer brigadier general Mohammad Reza Zahedi को एक एयर स्ट्राइक में मार देता है। इस एयर स्ट्राइक में जाहिदी के साथ 11 और लोगों की मौत हो जाती है, जिसमें हमास के लीडर भी थे। चूंकि ये हमला ईरानी एम्बेसी पर हुआ था, इसलिए ईरान इसको अपने ऊपर डायरेक्ट अटैक की तरह मानता है। इस तरह ईरान 13 अप्रैल 2024 के दिन 300 से ज़्यादा बैलिस्टिक मिसाइल और ड्रोन को इजराइल पर दाग कर लगभग 45 सालों से चली आ रही प्रॉक्सी वॉर को एक डायरेक्ट वॉर में बदल देता है। इसके साथ ही ईरान के प्रॉक्सी मिलिशिया ग्रुप जैसे हिजबुल्लाह और हूती भी इजराइल पर हमले शुरू कर देते हैं। लेकिन इन हमलों में हिजबुल्लाह बहुत अग्रेसिवली इजराइल को टारगेट कर रहा था। ऐसा कहा जाता है कि इस जंग में हमास के बाद इजराइल को सबसे ज़्यादा नुकसान हिजबुल्लाह ही पहुंचा रहा था। हिजबुल्लाह लगातार इजराइल के नॉर्दर्न इलाकों में अटैक करने लगा। इस वजह से इजराइल के करीब साठ हज़ार लोगों को नॉर्थ इजराइल छोड़कर विस्थापित होना पड़ा। इसीलिए ईरान का ये प्रॉक्सी मिलिशिया ग्रुप इजराइल के लिए सर दर्द बन गया है। इसलिए अब इजराइल ने हिजबुल्लाह को सबक सिखाने के लिए 18 सितंबर 2024 के दिन लेबनान में एक सरप्राइज अटैक किया। यह अटैक अपने आप में काफ़ी यूनिक थे, क्योंकि इस अटैक में हिजबुल्लाह के लड़ाके जिस पेजर का इस्तेमाल करते थे वो पेजर बॉम्ब की तरह फटने लगे। दरअसल हिजबुल्लाह ने अपने लड़ाकों के बीच कम्युनिकेशन के लिए पेजर खरीदे थे, लेकिन इजराइल ने पहले से ही प्लानिंग करके इन पेजर सिस्टम में बम फिट करवा दिए थे। धीरे धीरे हिजबुल्लाह के लड़ाकों के पेजर एक एक करके फटने लगते हैं। इन लेजर धमाकों से लगभग 20 लोगों की जान चली जाती है, जिसमें मोस्टली हिजबुल्लाह के लड़ाके बताए जा रहे हैं। आप सोच रहे होंगे कि इजराइल ने इन पेजर को बम में बदलने का काम कैसे किया। इसकी एक अलग कहानी है। हिजबुल्लाह पर जो वीडियो हम लाने जा रहे हैं उसमें इस मुद्दे को डिटेल में कवर करेंगे। यहाँ इसे ऐसे समझ लेते हैं कि मैं एक रेडियो खरीदने जाऊं और मेरे दुश्मनों को पता चल जाए कि श्याम यहाँ से रेडियो खरीदेगा और मेरे दुश्मन पहले से ही उस जगह पर जाकर उसमें बम फिट करवा दें। यही इजराइल और हिजबुल्लाह के मामले में हुआ। इसे हम हिजबुल्लाह पर बनाई गई हमारी स्पेशल वीडियो में स्पेशली कवर करेंगे। कुल मिलाकर इजराइल ने हिजबुल्लाह के पेजर दूर से ही उड़ा डाले, लेकिन हिजबुल्लाह पर इस हमले का ज़्यादा असर नहीं हुआ। लेकिन इजराइल ने इसी कड़ी में 27 सितंबर 2024 के दिन बेरूत में मौजूद हिजबुल्लाह के हेडक्वार्टर पर हमला कर दिया और हिजबुल्लाह के चीफ नसरुल्लाह को मार डाला। नसरुल्लाह की मौत ने हिजबुल्लाह और ईरान दोनों को तगड़ा झटका दिया। इसीलिए ईरान भी बदला लेने की तैयारी में लग गया। उसी प्लानिंग का रिजल्ट 1 अक्टूबर 2024 के दिन दिखा, जब ईरान इजराइल पर 200 से ज़्यादा बैलिस्टिक मिसाइल दाग देता है। खास बात यह कि इसमें से मोस्टली मिसाइल को इजराइल का आयरन डोम सिस्टम रोक नहीं पाया। Iran Islamic Revolutionary Guard Corps की माने तो इस बार ईरान की मिसाइल इजराइल के सभी डिफेंस सिस्टम को तोड़ते हुए 90 परसेंट तक अपने टारगेट को हिट करने में सक्सेसफुल रही। इस अटैक के बाद से ही दोनों देशों के बीच तनाव अब तक के सबसे बुरे हालातों में पहुंच चुका है, जहां ईरान अपने प्रॉक्सी की मदद से अभी भी इजराइल पर हमले कर रहा है, वहीं इजराइल भी इन हमलों का जवाब विध्वंसक तरीके से दे रहा है। अकेले पिछले एक साल के रिकॉर्ड्स को देखें तो इजराइल ने अब तक गाजा पर चालीस हजार से ज़्यादा ठिकानों पर बमबारी की है और हमास के सैंतालीस सौ सुरंगों और एक हज़ार रॉकेट लॉन्चर साइट्स को नष्ट कर दिया है। वहीं गाजा से तेरह हज़ार दो सौ, लेबनान से बारह हज़ार चार सौ, ईरान से चार सौ, यमन से एक सौ अस्सी और सीरिया से साठ रॉकेट इजराइल पर दागे जा चुके हैं। दशकों पुरानी ये लड़ाई न जाने कब जाकर रुकेगी, न जाने और कितने हमले होने हैं। सिर्फ इस बात को समझने के लिए कि यहूदी और मुस्लिम दोनों साथ मिलकर रह सकते हैं, बैठकर एक बीच के रास्ते पर आकर एक शांतिपूर्ण जिंदगी शुरू कर सकते हैं। लेकिन अरब देशों और इजराइल के इतिहास ने इसे इतना कॉम्प्लिकेटेड कर दिया है कि दोनों कम्युनिटी के भाग में सिर्फ हिंसा, बर्बादी, मौत और शहादतें ही लिखी हुई हैं। इजराइल और ईरान की ये कहानी फिलहाल यहीं खत्म होती है। साथ ही आपको इस वीडियो से रिलेटेड दो तीन वीडियोज आपको सजेस्ट करूंगा। हमने सद्दाम हुसैन, लादेन, सीआईए और ईरान को लेकर भी डिटेल्ड वीडियो बनाई है। ये वीडियोज अगर आपने देख ली तो समझिए इतिहास की चार पांच किताबें पढ़ डाली। मुझे यकीन है कि इस वीडियो ने भी आपके बहुत से मिथ तोड़े होंगे और मिडिल ईस्ट को लेकर आपकी समझ को बढ़ाने में इस वीडियो ने ज़रूर मदद की होगी। अगर हम और हमारी पूरी टीम ऐसा करने में एक परसेंट भी सक्सेसफुल रही है तो कृपया इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करने के बाद ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। और अंत में बात टूथसी की, अगर आप भी एक कॉन्फिडेंट स्माइल पाना चाहते हैं तो आज ही toothsi teeth aligners लेने के लिए टूथसी की वेबसाइट पर जाकर फ्री टीथ टेस्ट बुक करवा लें। टूथसी के टीथ अलाइनर्स बाकी मेटल ब्रेसेज के मुकाबले टेढ़े मेढ़े दांतों के लिए बेस्ट सॉल्यूशन है। इनविजिबल, रिमूवेबल, गारंटीड और पेनलेस। टूथसी का लिंक कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। जाने से पहले अगर आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करते हुए जाएंगे तो हमारा मनोबल बढ़ेगा। तब तक के लिए बने रहिए इसी चैनल पर। नमस्कार।